Welcome to robust news. Robust news में आपका स्वागत है। आज हम आपको खबरों की ओर से कराएंगे रूबरू फेस टू फेस, और आप ऐसे ऐसे खबर सुनेंगे कि आपके पांव तले से जमीन खिसक जाएगी। नागरिकता कानून, आसाम में मंगलवार तक इंटरनेट बंद, अब तक पांच लोगों की मौत। चलिए, नोटबंदी में भी मरते थे और एस cab cab के कानून आने के बाद भी लोगों का मरना चालू। इसे ही लोग अच्छा दिन कह रहे हैं और इसी के लिए लोग ताबड़तोड़ वोट किया था। चलिए, बीते 11 दिसंबर से नागरिकता संशोधन विधेयक पारित होने के बाद से आसाम के विभिन्न इलाकों में प्रदर्शन जारी है। आसू नेता समेत 100 से अधिक प्रदर्शन प्रदर्शनकारियों को हिरासत में लिया गया, बाद में रिहा किए गए। गुवाहाटी और डिब्रूगढ़ में कर्फ्यू में थोड़ी राहत दे दी गई है। गुवाहाटी, शिलोंग, नई दिल्ली, चलिए सब तरफ से मैं खबरें बता रहा हूँ। असम में नागरिकता संशोधन विधेयक को लेकर बीते 11 दिसंबर से जारी विरोध प्रदर्शन सोमवार को भी जारी है। इस बीच रविवार को दो और लोगों की मौत होने के बाद राज्य में हिंसा के दौरान मरने वालों की संख्या पाँच हो गई है। राज्य में शांति और कानून व्यवस्था को बिगाड़ बिगाड़ने में सोशल मीडिया के कथित दुरुपयोग को रोकने के उद्देश्य से प्रदेश में सोमवार को अगले 24 घंटों के लिए इंटरनेट सेवाओं को और स्थगित रखने का फैसला किया गया। अधिकारियों ने यह जानकारी दी। संशोधित नागरिकता कानून के खिलाफ हिंसक प्रदर्शन के बीच राज्य में बीते बुधवार 11 दिसंबर से ही इंटरनेट सेवा स्थगित है। अतिरिक्त मुख्य सचिव गृह एवं राजनीतिक मामले संजय कृष्ण ने बताया, समूचे आसाम में इंटरनेट सेवाएं मंगलवार तक स्थगित रहेगी। उनके अनुसार ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर और यूट्यूब आदि जैसे सोशल मीडिया माध्यमों के अफवाहों को फैलाने के लिए इस्तेमाल होने के साथ ही तस्वीरें, वीडियो और टेक्स्ट में संदेश भेजने की होने की आशंका है। इनसे आक्रोश भड़क सकता है और कानून व्यवस्था के लिए गंभीर स्थिति बन सकती है। राज्य में बीते 11 दिसंबर को को शुरू में सिर्फ 10 जिलों में 24 घंटे के लिए इंटरनेट सेवा रोकी गई थी। अगले दिन 12 दिसंबर को इसे पूरे प्रदेश में अगले 48 घंटों के लिए बढ़ा दिया गया। मालूम हो कि संशोधित नागरिकता कानून के विरोध में आसाम में लोग सड़कों पर उतर आए। विभिन्न शहरों में आंदोलन आंदोलनकारियों और पुलिस के बीच झड़प के बाद प्रशासन को कर्फ्यू लगाना पड़ा। इस बीच नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ विरोध को देखते हुए इंटरनेट सेवाएं पर लगी पाबंदी की वजह से केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड सीबीडीटी ने आसाम, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम में वित्त वर्ष 2019-20 के लिए कर जमा करने की आखिरी तारीख 15 से बढ़ाकर 31 दिसंबर 2019 कर दी है। आसाम के पूर्व मुख्यमंत्री और असम गण परिषद एजीपी नेता प्रफुल्ल कुमार महंतो ने कहा, हम इसका नागरिक संशोधन कानून समर्थन नहीं करने जा रहे हैं। हर कोई इसका विरोध कर रहा है। यह असम समझौते का उल्लंघन करेगा और असम के मूल निवासियों को अल्पसंख्यक बना देगा। असम गण परिषद इसका विरोध करती है। हम इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। बता दें कि एजीपी असम में भाजपा के नेतृत्व वाली सरकार का हिस्सा है और पार्टी के तीन नेता राज्य की कैबिनेट में हैं। असम गण परिषदों ने संसद में नागरिकता संशोधन विधेयक का समर्थन किया था, जिसके बाद सत्तारूढ़ गठबंधन के कई नेताओं ने पार्टी पद से इस्तीफा दे दिया। मालूम हो कि बीते 11 दिसंबर को संसद से नागरिकता संशोधन विधेयक पारित होने के बाद से असम एवं उत्तर पूर्व के कई हिस्सों में बड़े विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। बीते 12 दिसंबर को राष्ट्रपति की मंजूरी मिलने के साथ ही यह विधेयक अब कानून बन गया है। इस विधेयक में अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान से धार्मिक प्रताड़ना के कारण भारत आए हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई समुदाय के लोगों को भारतीय नागरिकता देने का प्रावधान किया गया है। नागरिकता संशोधन विधेयक में उन मुसलमानों को नागरिकता देने के दायरे से बाहर रखा गया है जो भारत में शरण लेना चाहते हैं। असम में हो रहे प्रदर्शनों के दौरान अब तक चार से पाँच लोगों के मौत होने की पुष्टि हो चुकी है। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के अनुसार गुवाहाटी में बीते 15 दिसंबर को दो युवकों की मौत के बाद असम में नागरिकता संशोधन विधेयक के खिलाफ प्रदर्शन करने वाले पांच लोगों की मौत हो चुकी है। 25 वर्षीय ईश्वर नायक के परिवार ने आरोप लगाया कि वह पुलिस फायरिंग में मारे गए। गुवाहाटी मेडिकल कॉलेज और अस्पताल जीएमसीएच के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि बीते 12 दिसंबर को पुलिस फायरिंग में उन्हें गोली लगी थी। नायक उदा उदालगुड़ी जिले के रहने वाले थे। रिपोर्ट के अनुसार रविवार को ही तेईस वर्षीय अब्दुल अलीम की मौत हो गई। वह बरपेट जिले के रहने वाले थे। गुवाहाटी में पुलिस फायरिंग के दौरान बीते 12 दिसंबर को वह घायल हो गए थे। उनकी भी मौत जीएमसीएच में हुई। इससे पहले बीते चौदह सितंबर चौदह दिसंबर को सोनीपत जिले में प्रदर्शनकारी भीड़ द्वारा ट्रक में आग लगाने की वजह से 48 वर्षीय ड्राइवर अजीजुर अली की मौत हो गई। पुलिस ने बताया कि इस संबंध में विजय नाथ नाम के व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है। बीते 12 दिसंबर को पुलिस फायरिंग से दो लोगों की मौत जीएमसीएच में हो गई थी। पूर्वोत्तर के विभिन्न राज्यों में नागरिकता संशोधन विधेयक के विरोध में लगातार प्रदर्शन चल रहा है। पूर्वोत्तर राज्य के मूल निवासियों को डर है कि इन लोगों के प्रवेश से उनकी पहचान और आजीविका खतरे में पड़ सकती है। असम में रहने वाले लोगों का कहना है कि इससे असम समझौता उन्नीस सौ पचासी के प्रावधान निरस्त हो जाएंगे, जिसमें बिना धार्मिक भेदभाव के अवैध शरणार्थियों को वापस भेजे जाने की अंतिम तिथि 24 मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर तय है।
गुवाहाटी और डिब्रूगढ़ में कर्फ्यू में कुछ राहत। संशोधित नागरिकता कानून के विरोध में सप्ताह भर से चल रहे प्रदर्शन के बीच गुवाहाटी में सुबह छह बजे से रात नौ बजे तक कर्फ्यू में ढील देने से शहर में हालात कुछ हद तक सामान्य हुए हैं। असम पुलिस के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी राजीव सेकिया ने यह जानकारी दी। हालाँकि सेकिया ने बताया कि गुवाहाटी में रात का कर्फ्यू लागू रहेगा। असम के अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक कानून व्यवस्था जीपी सिंह ने रविवार को ट्वीट किया कि कानून व्यवस्था की स्थिति में सुधार के मद्देनजर कर्फ्यू से राहत देने के समय को बढ़ाया गया है। सिंह ने ट्वीट किया, स्थिति में काफी सुधार आया है। गुवाहाटी में दिन में कर्फ्यू को 16 दिसंबर सुबह 6 बजे से हटा लिया गया है। रात का कर्फ्यू रात 9 बजे से अगले दिन सुबह 6 बजे तक लागू रहेगा। वहीं डिब्रूगढ़ जिले में कर्फ्यू में सुबह छह बजे से रात आठ बजे तक की ढील दी गई है। जिला प्रशासन के एक वरिष्ठ अधिकारी के मुताबिक प्रशासन की अनुमति के बिना डिब्रूगढ़ में आयोजित किसी भी प्रदर्शन बैठक को दोपहर तीन बजे से पहले खत्म करना जरूरी होगा। साथ ही अधिकारी ने कहा कि यह कदम अंधेरा होने के बाद शरारती तत्वों के आम लोगों के साथ मिल जाने को रोकने के लिए उठाया गया है। पुलिस रविवार से ही लाउड स्पीकर के जरिए लोगों को कर्फ्यू से राहत और उसके पुनः लागू होने के बारे में सूचना दे रही है। संशोधित नागरिकता कानून के खिलाफ हजारों लोगों ने हजारों लोगों के सड़कों पर उतर जाने के बाद से असम पिछले कई दिनों से गुस्से की आग में जल रहा है। हिंसाग्रस्त असम में मदद के लिए राह देख रहे लोगों के लिए हेल्पलाइन नंबर शुरू किए गए हैं। नागरिकता कानून के खिलाफ चल रहे विरोध प्रदर्शनी की भूमि पृष्ठभूमि में मदद की राह देख रहे लोगों के लिए सरकार ने सोमवार को असम में मौजूद केंद्र तथा राज्य के सुरक्षा और राहत बलों के हेल्पलाइन नंबर प्रचारित किए। केंद्रीय बलों में शामिल एनडीआरएफ, बीएसएफ, सीआरपीएफ और एसएसबी राज्य की राजधानी गुवाहाटी में है। राज्य स्तरीय बल आपदा प्रतिक्रिया बल और नागरिक सुरक्षा बल हैं। राज्य स्तरीय आपदा अभियान केंद्र दिसपुर में स्थित है और उसका संपर्क नंबर है वन जीरो सेवन नाइन तथा nine four zero one zero double four six one seven. Kamrup जिला में स्तरीय आपात अभियान केंद्र के फ़ोन नंबर है वन जीरो सेवन सेवन तथा zero three six one two seven three three zero five two. AASU नेता समेत एक सौ से अधिक प्रदर्शनकारी हिरासत में बाद में रिहा किया गया। संशोधित नागरिकता कानून के खिलाफ सोमवार को सोमवार को गुवाहाटी में एक रैली के दौरान all Assam student union union AASU के मुख्य सलाहकार समुज्जल भट्टाचार्य और महासचिव लुरिनज्योति गोगोई को 100 से अधिक प्रदर्शनकारियों के साथ पुलिस हिरासत में लिया गया। अधिकारियों ने बताया कि आसू के तीन दिवसीय सत्याग्रह की शुरुआत सुबह हुई और उपायुक्त कार्यालय की तरफ से मार्च करने से पहले लतासिल मैदान में नेताओं ने प्रदर्शनकारियों को संबोधित किया। भट्टाचार्य ने प्रदर्शनकारियों को संबोधित करते हुए कहा, हमें जानकारी मिली है कि हमें गिरफ्तार किया जा सकता है, लेकिन मैं यह स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि हमारी मांग है कि संशोधित नागरिकता कानून वापस ले या हमें गिरफ्तार करें। उन्होंने प्रदर्शनकारियों से अनुशासित रहने की अपील की। अधिकारियों ने बताया कि जब प्रदर्शनकारी दिघालीपुर दिघालीपुखुरी क्षेत्र के निकट पहुँच गए तो उन्हें हिरासत में ले लिया गया। गुवाहाटी के पुलिस आयुक्त मुन्ना प्रसाद गुप्ता ने कहा, आसू नेताओं ने अन्य प्रदर्शनकारियों के साथ खुद गिरफ्तारी दी, लेकिन उन्हें अब छोड़ दिया गया है। उन्होंने बताया कि प्रदर्शनकारियों को हिरासत में ले गया और उन्हें दिघा दिघाली पुखुरी के एक मैदान में रखा गया था। इस रैली में छात्रों, वरिष्ठ नागरिकों, शिक्षकों, वकीलों, डॉक्टरों, साहित्यकारों, गायकों, संगीतकारों और कलाकारों ने हिस्सा लिया। शिलोंग में बाजार खुले तो बैंकों में लगी लंबी कतारें। संशोधित नागरिकता कानून के खिलाफ प्रदर्शन के बाद उत्पन्न हुए तनाव से <coughs> सॉरी मेघालय वासियों को सोमवार को थोड़ी राहत मिली और क्रिसमस से पहले लोग बैंक तथा बाजारों का रुख करते नजर आए। पूर्वी खासी हिल्स जिले के डीएम एम डब्ल्यू नॉन नॉन गबरी ने कहा कि सदर और लुमदियनगिरी थाना क्षेत्र के तहत आने वाले इलाकों में कर्फ्यू में तेरह घंटे की ढील दी गई है। जिले के अन्य वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि स्थिति बेहतरी हो रही है और कर्फ्यू और उस और उसके हटाए जाने के बाद भी किसी तरह की अप्रिय घटना की कोई खबर नहीं है। बैंकों में लंबी कतारें दिखी। बैंक के एक अधिकारी ने कहा, मौजूदा स्थिति बेहतर होने से व्यावसायिक लेन देन चल रहा है। क्रिसमस सीजन के से पहले पुलिस बाजार और लेव दू के मुख्य बाजारों में दुकानें और व्यावसायिक प्रतिष्ठानें खुले। Confederation of Meghalaya social organisation CoMSO ने राज्य सरकार द्वारा राज्य में इनर लाइन परमिट आईएलपी लागू करने के प्रस्ताव को 19 दिसंबर को पारित करने के निर्णय पर खुशी जाहिर की। कॉमसो नागरिकता कानून के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे सभी समूहों का प्रमुख संगठन है। कॉमसो के अध्यक्ष आर खरजहरीन ने बताया कि संगठन के सदस्य शांतिपूर्ण तरीके से कानून के खिलाफ प्रदर्शन करते रहेंगे और सोमवार शाम मलकी इलाकों में धरना देंगे। उन्होंने कहा, हम नागरिकता कानून के खिलाफ प्रदर्शन जारी रखेंगे और चाहते हैं कि मेघालय को इसके दायरे से पूरी तरह छूट दी जाए। चलिए अब आपको आपको लेकर हम चलते हैं जामिया में पुलिस कार्रवाई के खिलाफ लखनऊ से लेकर हैदराबाद, मुंबई में छात्रों ने दिखाई एकजुटता। उत्तर प्रदेश के लखनऊ स्थित नदवा कॉलेज में प्रदर्शन के दौरान पथराव। दिल्ली विश्वविद्यालय और हैदराबाद के मौलाना आजाद राष्ट्रीय उर्दू विश्वविद्यालय के छात्रों ने भी सोमवार को परीक्षाओं का बहिष्कार किया। बनारस में बीएचयू, कोलकाता में जादवपुर विश्वविद्यालय और मुंबई के Tata institute of social sciences में भी प्रदर्शन। देश के तीन भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थानों ने भी किया विरोध। नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे दिल्ली के जामिया मिल्लिया इस्लामिया परिसर में छात्र छात्राओं के खिलाफ पुलिस की कार्रवाई से उत्पन्न हुआ तनाव सोमवार को हैदराबाद, लखनऊ, मुंबई और कोलकाता सहित देश के कई विश्वविद्यालय परिसरों में फैल गया। संशोधित नागरिकता कानून के खिलाफ दिल्ली में जारी प्रदर्शन ने उस समय उग्र रूप ले लिया था जब रविवार को पुलिस ने जामिया मिल्लिया के पुस्तकालय के अंदर आँसू गैस के गोले का इस्तेमाल किया और विश्वविद्यालय की अनुमति के बिना परिसर में दाखिल हो गई।
इस पूरे प्रकरण की जांच की मांग करते हुए सोमवार को सैकड़ों छात्र दिल्ली की सड़क पर उतर आए। दिल्ली विश्वविद्यालय के छात्रों ने जामिया के छात्रों के साथ एकजुटता दिखाने के लिए परीक्षाओं का बहिष्कार किया। उन्होंने कहा कि वे सोमवार की शाम इंडिया गेट पर एकत्रित होंगे। इस बीच जामिया मिल्लिया इस्लामिया के छात्रों पर एक दिन पहले पुलिस कार्रवाई के खिलाफ विश्वविद्यालय के छात्रों ने सोमवार को कड़कड़ा कड़कड़ाती ठंड में जामिया के प्रवेश द्वार के बाहर कमीज उतार कर विरोध प्रदर्शन किया। करीब दस छात्रों के समूह ने अपने साथियों के साथ मिलकर इनकलाब जिंदाबाद के नारे लगाए और मार्च निकाला। वहीं एक छात्र अपनी पहचान उजागर नहीं करने की शर्त पर कहा, हमारे सहपाठियों को बुरी तरह पीटा गया। पुलिसकर्मी शौचालय, पुस्तकालय में घुस आए और उन्होंने लड़कियों को भी पीटा। हमारा प्रदर्शन दिल्ली पुलिस की गुंडई गुंडागर्दी के खिलाफ है। एक घायल छात्र के साथ जब कुछ महिलाएं अपनी समस्या बताने मीडिया के पास पहुंची तो कुछ लोगों को उनसे यह कहते सुना गया कि वे कोई बयान नहीं दें। खानजा खानजाला नाम के एक छात्र ने बताया, जब पुलिस विश्वविद्यालय में घुसी तब हम वहीं थे। करीब 20 पुलिसकर्मी द्वारा नंबर सात से घुसे और करीब 50 अन्य पीछे के द्वार से घुसे। हम उन्होंने हमने उन्हें बताया कि हम हिंसा में शामिल नहीं थे। उन्होंने हमारी बात नहीं सुनी, उन्होंने महिलाओं को भी नहीं बख्शा, जमकर पिटाई किया। खानजाला के पैरों और पेट में चोटें आई हैं। खानजाला की चोटें देखकर एक महिला रो पड़ी। इस पूरी कार्रवाई के दौरान हिंसा में लिए गए 50 छात्रों को सोमवार तड़के पुलिस ने रिहा कर दिया था, लेकिन परिसर में अब भी तनाव कायम है। इससे पहले जामिया मिल्लिया इस्लामिया में पुलिस की कार्रवाई के खिलाफ आपात प्रदर्शन के तौर पर रविवार देर रात सैकड़ों छात्र आईटी पर आईटीओ पर स्थित दिल्ली के पुलिस के पुराने मुख्यालय पर पहुंच गए। प्रदर्शनकारी ने पुलिस के खिलाफ नारे लगाए और विश्वविद्यालय में घुसने आए अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। जेएनयू छात्र संघ के प्रदर्शन में जामिया मिल्लिया इस्लामिया विश्वविद्यालय, अंबेडकर विश्वविद्यालय के छात्र और अन्य छात्राएं भी शामिल हो गए। हैदराबाद में परीक्षाओं का किया गया बहिष्कार। तो बने रहिए आप चैनल पर और नए खबर के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया दें। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।